नमस्कार, आप देख रहे हैं Darsh News. मैं हूं आपके साथ दिव्यांशु। हर बार की तरह इस बार भी हाजिर हूं सरकारी नौकरियों से जुड़ी हुई खबर को लेकर। कर्मचारी चयन आयोग यानी एसएससी जल्द ही दिल्ली पुलिस और केंद्रीय सशस्त्र पुलिस बलों में सब इंस्पेक्टर भर्ती 2023 के लिए रजिस्ट्रेशन विंडो बंद कर देगा। इच्छुक और योग्य उम्मीदवार 15 अगस्त तक ऑफिशियल वेबसाइट ssc.nic.in पर आवेदन कर सकते हैं। वहीं जिन उम्मीदवारों ने रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया पूरी कर ली है, वे 16 से 17 अगस्त के बीच अपने फॉर्म में हुई गलतियों को ठीक कर सकते हैं। अक्टूबर 2023 में इसके लिए कंप्यूटर बेस्ड परीक्षा आयोजित की जाएगी। इन पदों के लिए शैक्षणिक योग्यता क्या चाहिए? दिल्ली पुलिस और केंद्रीय सशस्त्र पुलिस बलों में सब इंस्पेक्टर के पदों के लिए उम्मीदवार को किसी भी विषय में ग्रेजुएशन होना चाहिए। आयु सीमा क्या है? आवेदकों की न्यूनतम आयु 20 वर्ष होनी चाहिए, जबकि अधिकतम 25 वर्ष से अधिक नहीं हो सकती है। आरक्षित श्रेणी के उम्मीदवारों को सरकारी नियमों के अनुसार आयु में छूट लागू है। आवेदन शुल्क क्या है? सामान्य वर्गों के लिए ऑनलाइन आवेदन शुल्क एक सौ रुपये है, जबकि आरक्षण के लिए पात्र महिलाओं और अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति और पूर्व सैनिक से संबंधित उम्मीदवारों को इसका भुगतान नहीं करना होगा। तो आपने अभी तक दिल्ली पुलिस का फॉर्म नहीं भरा है तो जल्दी से जाकर फॉर्म भर लें, और अगर आपने फॉर्म भर दिया है तो उसमें कोई अगर गलती हो गई है, त्रुटि हो गई है तो उसको जल्दी से जल्दी सुधार लें। अभी के इस खास पेशकश में इतना ही। Darsh News पर खबरों का सिलसिला लगातार जारी है, देखते रहें Darsh News.